कभी भगवान को जोर जोर से पुकारता है, अलाप लगाता है, कभी उच्छे स्वर में कीर्तन करता है, नाचता है, गाता है, कभी फूल चुन के लाता है, भगवान की चर्णों मरपन करता है, कभी सुन्दर भगवान को भोजन बनाता है, भोग लगाता है, उसके भाव निकर नहीं लगते हैं, कभी उदासीन सा बनकर, बैरागी सा बनकर, और सडकों पर चला जाता है, बैयार में चला जाता है, जंगल में चला जाता है, नदी की किनारे बैठ जाता है, गुम सुमो करके, प्रभू की याद में, भाव विवोर रहता है, ये दूसरी दरजे का उचा पोंचा हुआ भक् तीसरे दर्जे पर प्रेमा भक्ति है कहिए कि प्रथम दर्जा प्रेमा भक्ति का है दूसरा दर्जा भाव भक्ति का है और तीसरा साधन भक्ति का है प्रेमा भक्ति सर्व स्रेश्ट है प्रेमा भक्ति जिसके इरिद्य में प्रगट हो जाती है इसी को परा भक्ति कहा है इसी को शुद्ध भक्ति कहा है निर्मला भक्ति इसमें मल नहीं विकार नहीं इस फस्ट दर्जे की भक्ति में भक्त रोता है तो संसार के लिए नहीं रोता या इसलिए नहीं रोता कि मेरा मंदिर नहीं बना या मेरा घर नहीं बना या मेरे बच्चा डॉक्टर नहीं बना या कोई दुख से पीडित होकर नहीं प्रेमा भक्ती में भक्त का जो महा भाव खिलता है वो परम शुद्ध होता है प्रभू से के दर्शन चाहता है प्रभू से मिलना चाहता है प्रभू से बात करना चाहता है प्रभू को आलिंदन करना चाहता है प्रवु का भीयोग सहन नहीं होता है उससे जलता है जल्म पैदा होती इर्दे में बिरह अगनी में जलता है प्रेमा भक्ती का सबसे स्रेष्ट उधारन शास्त्रों में गोपियों का दिया गया है श्रीमत भागुदीता में शुगदे गोश्वामी जी व्याख्षान करते हुए उप्देश कर रहे हैं कि प्रेमा भक्ती की गोपियों की इर्दे में सर्व स्रिष्ट होती है गोपियां भगवान को नहीं भुला पाती है उनके चिंतन में सदेव चित चोर बसे रहते हैं उनके मनन में माकन चोर बसे रहते हैं उनके निद्रा में नेट्वर नागर होते हैं उनके कर्मों में कृष्ण कनिया होते हैं अश्ट प्रहर प्रभू को नहीं बुला पाते प्रेमा भक्ती में ओत प्रोथ होते हैं ये निर्मला होती है इसमें मल नहीं होता पहली और दूसरे दर्जे की भक्ति में कुछ मल आउशेश रह जाता है दूसरे दर्जे की भक्ति में भी भाव भक्ति में विचार उठाता है भगवान से प्रार्थन करता है बहुत सुन्दर तेरा मंदिर बनाना चाहता हूँ मिशेश के साथ साथ है कि 108 मारवल कि विशेश कं वे मंदिन हो कि सुंदर गुमब जवनी हो मारवल प्रकाशीफ हो और दिव्य मूर्तिय आपकी मंदिर में राजमान हो यह भगवान मेरे उपर कृपा कीजिए, गोविंद मेरे उपर कृपा कीजिए, मैं आपका मंदिर बनाना चाहता हूँ, इसमें भी अश्रुपात होते हैं, यह भाव वक्त भी साधर नहीं, यह भी स्रेष्ट वक्त है, लेकिन प्रेमा भक्ती बहुत बिशेस है, जिनको प्र प्रेमा भक्ती की प्राप्ती हो जाती है, इस संसार में वो नहीं रहते हैं, यह देहे त्याकर वो अपनी प्रभु को मिल जाते हैं, प्रभु की और चले जाते हैं, प्रभु के धाम में चले जाते हैं, वो ववायन स्री कृष्ण को प्राप्त कर लेते हैं, गोपियों का स भोजन बनाती थी, गव का दूद निकालती थी, घर को साप करती थी, पानी भरबर के लाती थी, खेतों पर जाके काम करती थी, लेकिन उनके चित से चित सोर भवाँ आन स्री कृष्ण नहीं उतरते थे, सदे पागल सी बनी रहती थी उनके देखने के लिए, लालाइत रहती उनका कानों में यदि कृष्ण का नाम भी आ जाए, तो बहुत भूल जाती थी, ऐसे और भी भक्त हो ये हैं, बहुत उधारने जिनके कानों में भगवान का नाम भी आ जाए, तो महाभाव को प्राप्त हो जाते हैं, कोई उनके उंट को उंचे स्वर में पुकार दे, वो म नाम कृष्ण परमांस का नाम सुना है सबने, वो बड़े प्रकाशमान भक्त थे, काली माता के भक्त थे, लेनुगा नाम तो राम और कृष्ण नाम से संभुदित था, जब कोई उनको कोई आवाज देता था राम कृष्ण, उनका कोई मिलने वाला सादू मात्मा, तो उनको महावावा आजाता था, अच्छे तन हो नहीं लगते थे, कि भगवान राम का और कृष्ण का नाम मेरे कानों माता है, मैं कितना भाग साली हूँ, राम कृष्ण ने भी ब्रिंदावन में भक्ति की थी भगवान की, गोपी भाव में ही भक्ति की थी, उनके विशेश प्रम प्रमाने इस बात की, और वो गोपी स्वरूपाई हो गए थे, प्रमान मिलते हैं इस बात के की, छे मैने के अंदर भी, उनका भाव, भवान स्री कृष्ण के प्रति, उच्छतम सिखर पर पहुंच गया था, उनके इस्थन उभरने लगे थे, गोपियों की तरह, किसी इस्त्री के जैसे इस्तन उभरते हैं, गोपी भाव में भक्ती करते थे, एक ऐसी संप्रदा है ब्रिंदावन में, जिसमें गोपी भाव में भक्ती होती है, तो भक्त कहीं से भी भग्वान की भक्ती करना शुरू करें, ओच्छतम सिखर पर पहुंचता है, जिस भाव से भी करता है, सका भाव है, मित्रवत भग्वान को ब्योहार करते हैं, दास भाव है, बातसल भाव है, माता पिताओं की तरह भग्वान को पूछते हैं, पालते हैं, खिलाते हैं, प्रीम करते हैं, नाम लेते होंगा, जिससे माता पिता आपने बीटेगा, ठीक वैसे ही जिसे ये शुदारानी, कनिया का कान पकड़ के कहती थी, बोल कनिया, सब लोग कह रहे हैं तो निमाटी खाईए, दिखा, मुझ खोल के दिखा, भग्वान ने दिखाया, लिए ये शुदा माने तो ब्रह्मांड देखा अंदर मुह में, तमाम ब्रह्मांड, चांद सूरज, नंद भावा का घर, और सो नंद भावा बैठे हुए है माहा भाव में आ गई है, मूर्चा हो गई, बुला दिया, कृष्ण ने सब कुछ, क्या देखा, क्या नहीं देखा बगवान ब्रज में मिठी खा रहे हैं, ये जानकर कि इस ब्रज भूमी में मेरे एक से एक बढ़कर शुद्ध भक्त, जन्म लेते हैं, ले रहे हैं, आज भी हैं, कल भी थे, कल भी होंगे आज भी हैं, आज भी भगवान के शुद्ध तम भक्त, ब्रिंदा बन, गोकुल, बरसाना, नंद ग्राम, बहुला बन, कदम बन, इन में मिलते हैं, और इतने सीधे सरल सुभाव में मिलते हैं, कि आप उनको पैचान, ने में गल्ती खर देगे, नहीं पैचान पाएंगे शुद्ध भक्त आडंबरी नहीं होता, दिखावा नहीं करता, नहीं याचक होता, नहीं किसी से कुछ मानता है, पैसा या सुंदर वस्त्र, जैसा प्रभू सप्लाई कर दें, आनंद लेता है, बल्कि एकसस सप्लाई कर दें, तो रिजेक्ट भी करता है, कि नहीं भाई, प्रेफास है, दो कपड़े हैं, दो जोडी कपड़े हैं, पाओं में चपल हैं, सब आनंद है, आप आनंद में रहो, भगवान आपको भी प्रसंद रखें, भगवान अपनी भक्ती तुमें भी दें, I am very satisfied, प्रेमा भक्ती गोपियों की होती है, तो ये दुराचारी व्यक्ती भी, चांडाल भी, या कोई less intelligent woman भी, या संसार में, व्यापार में फसा हुआ आदमी भी, या तक कि वैश्या भी, ये दि भगवान की शर्ण लेकर, उनका भजन करे, भक्ती करे, सादन भक्ती में प्रिवेश करे, बेशक अपना धंदा ने त्यागे, तब भी भगवान कहते हैं कि ऐसे व्यक्ति भी, शिग्री, परम शांती को उपलब्द हो जाते हैं, परम शांती तो भगवान के धाम में मिलती है, और कहीं नहीं मिलती है, भगवान कहते हैं, शश्वत शांती निगच्छती, वो सनातन, इटर्नल पीस को प्राप्त हो जाते हैं, आध्यात्मिक शांती उनके इरदय में ब्याप्त हो जाती है, या जमीन पर भी और शरी छोड़ने के बाद भी उनको भगवान का धाम मिलता है, क्षिप्रम भावती, क्षिप्रम अनिशीग्र, क्षिप्रम भावती धर्मात्मा, शीग्री वो चांडाल, या वैश्य, या दुराचारी, महात्मा वो जाता है, महान आत्मा, महान आत्मा कहते हैं, जिसको आत्मा का ज्ञान हो गया है, सेल्फ रिलाइशन हो गया है, आत्म साक्षात कार हो गया है, उसको महात्मा कहते हैं, हर किसी को नहीं, सम्मान वेशक सभी को देना चाहिए, सम्मान देना तो दैवी गुन है सभी को सम्मान देना चाहिए पसु पक्षियों को भी सम्मान देना चाहिए फिर कोई भगवान की साधना कर रहा है उसको महत्मा कह दो तो इसमें हर्ज नहीं है आपका बड़पन है यहां तक किसी ने साधू के कपड़े भी पहन लिये है और अंदर से साधू नहीं है तब भी महत्मा कह दो तो आपका बड़पन है आपकी तरक्की है आध्यात्मिक्ता की और और कोई साधू महत्मा भी हो रियल महत्मा और उसको तुम तिरुसकार करो इगनूर करो या अपना जैसा ही मानो या कोई लाल चीप ग्रीडी पैसे का मानो तो यह हमारा बड़पन नहीं है यह हमारा छोटा पन है सोचनी की बुद्धी कम है हमारे अंदर एहंकार प्रबल है हमारे अंदर इसलिए एक महात्मा को ही हम महात्मा कहने में संकुचीत होते हैं सर्ग सुकरते हैं नहीं कह पाते हैं क्योंकि जब देखते हैं कि महात्मा यह लंगोटी में घूम रहा है आगे पीछे कुछ है नहीं भोजन की तलास में डोल रहा है ये फक्कड को हम क्या मात्मा कहें या ये गरीब घर में रह रहा है अपने बच्चों को पता नहीं कैसे कैसे खिला पिला रहा है इसको क्या हम मात्मा कहें तो इसमें हम संकुचित होते हैं सुकडते हैं छोटे बनते हैं फैलते नहीं फैलेगा तो वो ही जो सबको सम्मान करेगा सबको आदर सबकार करेगा सबको प्यार करेगा वो फैलेगा सुकडेगा नहीं सुकडेगा तो वो जो प्यार की कला नहीं सीखेगा सम्मान देना नहीं सीखेगा किसी को आदर स्वागत नहीं करेगा किसी से बात नहीं करेगा बगल में से मुझ फुला के निकल जागा वो सुकडेगा भगवान के बगत कमल के फूल की तरह खिलते हैं इर्दे में भी और चेहरे पर भी नेत्रों में भगवान के बगतों के जो वेरी हैं वो मुफ लाए हुए रहते हैं एंकार में रहते हैं नजरों में कुरूर कुरूरता समाई हुई रहती है फिर्दे में धूरतता समाई रहती है वो सुकड चुके हैं उनका पतन संभाव है उनको दुख तकलीफ है गेरने वाली हैं, गेरे हुए है वो सुकी नहीं है वो अपने मन में ही बुद्धिमान बनते हैं वो उनकी मर्जी है भवान स्री कृष्ण के भक्त थे सुदामा बड़े गरीब थे ब्रामन थे उच्च कोटी के ब्रामन थे लेकिन दरिद्र थे घर में कुछ नहीं है, उसको दरिद्र बोल देते है खाने को भी अन्न नहीं था पहने कोई वस्तर नहीं थे टूटी सी एक छपरा था उसमें रहते हैं पत्नी थी उनकी एक सुसीला बच्चों का प्रमान तो मुझे नहीं मिला कहीं लेकिन पत्नी थी अभी इतनी ये शुद्ध महात्मा थे भगवान के भग्त थे कि भगवान इनको आलिंगन करके असुरुपात करने लगे अभी ऐसे छुपे हुए महात्मा आदरनी ये नहीं है तो कौन है फिर जिनको आत्म ज्यान है वो तो ब्रक्षों को भी सम्मान करते हैं ब्रक्षों की जड़ों को अपने हाथ से चूकर सर के लगाते हैं ये समझके कि मेरे परमात्मा इस ब्रक्ष के अंदर भी सुदामा जी तो बड़े गरीब थे और कुछ समय उन्होंने ऐसा निकाला कि एक ब्रत ले लिया उस ब्रत का नाम है ययाचिक ब्रत कि ययाचिक ब्रत का मतलब ही यह है कि याचना नहीं करना है किसी भी वस्तू की किसी से भी लेने की याचना नहीं करना है मांगना नहीं तो बड़ी और भी गरीबी आलत होई आकर एक दिन काफी भूका था परिवार हुंका दो दिन से घर में है कि तुसी अपने बच्चे दे पवेखबार रिचिंतित हो या जानना चान दे हो केडी फील्ड जह है ओदा पवेखरोशन ओबनेगा डॉक्टर, इंजीनियर, सिंगर, मॉडल या कुछ होर दिन दे नानना चान आपनेगा डॉक्टर, दिन दे पवेखरोशन द्वारा तुसी पता लगा सकते हो केडी फील्ड जह है तौड़ा बच्चा माहर आर सांटिफिक मेथज्ड विल्ड जह है तौड़ा बच्चा माहर परस्नलाई अकडमिक